Hello everyone, इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि कैसे हम drop down list create करते हैं और कैसे हम उसको added करते हैं और remove करते हैं यह data list है हमारे पास, इस data का use करते हुए हम एक drop down list create करेंगे जहां पर भी हमको drop down list create करनी है उस cell के उपर आएंगे डेटा टैप के अंदर आएंगे यहाँ पर option है data validation इसके उपर क्लिक करेंगे यहाँ पर हम select करेंगे list और इस arrow के उपर क्लिक करेंगे data को select करेंगे वापस arrow के उपर क्लिक करेंगे okay के उपर क्लिक करेंगे drop down list हमारी तयार है अब ऐसे ही हम चाहते हैं कि हमारी drop down list के अंदर दो ही option हो या तो yes या तो no तो दो option वाली drop down list कैसे create करते हैं चलिए समझते हैं जहां भी drop down list create करना चाहते हैं उस cell के उपर आएंगे data validation option के उपर आएंगे यहां पर list select करेंगे अब source के अंदर हम लिखेंगे yes और no हमारे पास जितने भी option होंगे उनको हम कोमा के साथ लिखेंगे okay के उपर क्लिक करेंगे तो दो option वाली drop down list हमारी create हो चुकी है अब बात करते हैं कि अगर इस list के अंदर हमको कुछ edit करना है तो वो कैसे करेंगे जैसे यहाँ पर मैं इस drop down list के data को बढ़ा देता हूँ अब इसको drop down list के अंदर update करने के लिए हम वापस data tab के अंदर आएंगे data validation यहाँ पर source के अंदर इसको select करेंगे और इसको delete कर देंगे अब वापस से हम अपने updated data को select कर लेंगे ओके के उपर click करेंगे drop down list हमारी update हो जाएगी ऐसे ही हम इस drop down list को भी update कर सकते हैं data validation के अंदर आएंगे जो भी हमको update करना है उसको हम कोमा लगा के यहाँ पर add कर देंगे ओके के उपर click करेंगे तो यहाँ पर वो update हो जाएगा अब हम बात करते हैं कि अगर हमको drop down list हटानी हो तो उसको हम कैसे हटाएंगे जैसे यहाँ पर हमको यह वाली drop down list हटानी है सबसे पहले cell को select करेंगे data validation के अंदर आएंगे यहाँ पर option है clear all इसके उपर click करेंगे ok के उपर click करेंगे हमारी drop down list remove हो जाएगी इस वीडियो में बस इतना ही conditional formatting के बारे में जानने के लिए right वाली वीडियो के उपर click करें Excel के अंदर hyperlink का use कैसे करें जानने के लिए left वाली वीडियो के उपर click करें करेंगे